इसके अलावा करमचंद पंवार को किसकी उपाधि दी थी? रावत की उपाधि, क्योंकि बुरे दौर में साथ दिया था किसने? करमचंद पंवार ने। तो ये तो प्रारंभिक बातें थी कि इनके बारे में महाराणा सांगा। अब देखेंगे महाराणा सांगा के समकालिक राजा कौन कौन से थे। देखो तो पृथ्वीराज और उसके अलावा जयमल की मृत्यु के बाद किसका बन, शासक बनना तय हो गया भाई? महाराणा सांगा का। महाराणा सांगा या संग्राम सिंह, जिनको बुरे दौर में शरण दी थी किसने? करमचंद पंवार ने। बाद में उस करमचंद पंवार को रावत की उपाधि दी थी। उसके अलावा चार जागीरें और दी थी किसने? महाराणा सांगा ने। अब बात करते हैं अपन राणा सांगा। राणा सांगा, राणा सांगा की समय अगर अपन बात करें तो इधर दिल्ली में कौन शासक था? दिल्ली, ये उत्तरी भारत की प्रमुख रियासतें थे, दिल्ली, मालवा और गुजरात। दिल्ली, मालवा और गुजरात। दिल, दिल्ली में उस समय अपन बात करें तो दिल्ली में थे कौन? जैसे ही सांगा का राज्याभिषेक हुआ उस समय दिल्ली में शासक कौन था? सिकंदर लोदी। सिकंदर लोदी अपन ने पहले भी चर्चा की है, ये कौन से थे? सल्तनत का गुलाम, गुलाम के बाद खिलजी, फिर तुगलक, सैयद, सैयद वंश के बाद आता है कौन सा? लोदी वंश। गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद और लोदी। लोदी वंश में भी सबसे पहला राजा कौन? बहलोल लोदी, उसके बाद सिकंदर लोदी और लास्ट ही लास्ट है कौन सा? इब्राहिम लोदी, जिसको पानीपत के युद्ध में हराएगा 1526 में कौन? बाबर। और दिल्ली की जो राजगद्दी थी उस पर कौन? मुगल आसीन हो जाते हैं। तो राज्याभिषेक के समय दिल्ली का सुल्तान कौन? सिकंदर लोदी। उसके अलावा मालवा का शासक कौन? नासिरुद्दीन। नासिरुद्दीन। और गुजरात का शासक कौन था उस समय? महमूद बेगड़ा। गुजरात का शासक कौन उस समय? महमूद बेगड़ा। तो दिल्ली का सुल्तान कौन? सिकंदर लोदी, मालवा का नासिरुद्दीन और गुजरात का महमूद बेगड़ा। लेकिन सांगा का संघर्ष किन के साथ हुआ? तो राणा सांगा के राज्याभिषेक के समय दिल्ली का सुल्तान तो सिकंदर लोदी था, लेकिन सिकंदर लोदी से संघर्ष ही नहीं हुआ किसका? राणा सांगा का। इनका संघर्ष तो हुआ था किसके साथ? इब्राहिम लोदी के साथ। इब्राहिम लोदी। मालवा में किसके साथ संघर्ष हुआ? तो मालवा के थे महमूद खिलजी, मालवा के महमूद खिलजी सेकंड। उसके अलावा अगर गुजरात की बात करें तो गुजरात में थे कौन? मुजफ्फर शाह सेकंड। मुजफ्फर शाह सेकंड। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भाई राणा सांगा के राज्याभिषेक के समय दिल्ली का शासक तो कौन? सिकंदर लोदी। मालवा का नासिरुद्दीन और गुजरात का कौन? महमूद बेगड़ा। लेकिन इनका संघर्ष किन के साथ हुआ? इब्राहिम लोदी के साथ दिल्ली में। उसके अलावा मालवा में महमूद खिलजी सेकंड और मुजफ्फर शाह सेकंड। मालवा का महमूद खिलजी फर्स्ट से किसका युद्ध हुआ था? तो वो अपन ने देखा था कुंभा चौदह में। कौन सा युद्ध? सारंगपुर का युद्ध। ये संघर्ष तो इनके साथ कौन कौन सा युद्ध हुआ? इब्राहिम लोदी के साथ 1517, डेट में कोई समस्या नहीं है, 1517 इनके साथ 1518, यहाँ 1519 और यहाँ पर 1520। इनके साथ पहला युद्ध हुआ कौन सा? खातौली, खातौली कोटा का युद्ध। देखो आपको बहुत सी जगह मिल सकता है खातौली का बूंदी में। तत्कालीन समय में तो पड़ता था कहाँ? बूंदी में। लेकिन जैसे ही बूंदी रियासत का विभाजन हुआ, बूंदी के चौहानों से निकले थे कौन? कोटा के चौहान, तो वो क्षेत्र किसमें आ गया था? कोटा में। तत्कालीन समय में खातौली का बूंदी में, वर्तमान समय के हिसाब से बात किया जाए तो खातौली कहाँ पड़ता है? कोटा में। तो पहला खातौली का युद्ध 1517 में। उसके अलावा दूसरा था कौन सा? 1518 में बाड़ी, बाड़ी का युद्ध। और ये बाड़ी कहाँ पड़ता है भाई? धौलपुर में। बाड़ी धौलपुर में। मालवा के महमूद खिलजी के साथ कौन सा युद्ध? तो यह था गागरोन का युद्ध, गागरोन का युद्ध। गागरोन दुर्ग भी कहाँ है? झालावाड़ में, जो सबसे अच्छा जल दुर्ग की श्रेणी में आता है उसी में है कि क्या? संत पीपा की छतरी, संत पीपा या प्रताप सिंह जिनकी छतरी कहाँ है? गागरोन दुर्ग झालावाड़ में। तो संत पीपा की गुफा कहाँ है? टोडा राय सिंह कस्बा टोंक में। एक चीज और देखी थी अपन ने पीछे, कौन सा तोता? गागरोनी तोता जिसे का कहा जाता है हिंदुओं का आकाश लोचन, जो सिंगल द्वीप की राजकुमारी किसके पास था? अपन बात करें तो पद्मिनी के पास वो तोता था। इसके साथ हुआ था कौन सा? इडर का युद्ध। इडर पड़ता है कहाँ? गुजरात में। इडर का युद्ध। खातौली कोटा का युद्ध 1517 में किस किस के बीच? इब्राहिम लोदी और राणा सांगा के बीच। और बाड़ी का युद्ध धौलपुर में 1518 में किस किस के बीच? राणा सांगा और इब्राहिम लोदी की। दोनों युद्धों में ही देखो, सारे युद्धों में ही जीतेगा तो कौन? सांगा।
राणा सांगा की विजय हुई। दोनों युद्धों में ही राणा सांगा की विजय हुई। यहाँ कौन सा युद्ध हुआ? गागरोन का युद्ध। गागरोन का झालावाड़ में। कारण क्या था इस युद्ध का? तो इसका कारण था, इस मालवा में ही एक जागीर पड़ती है, कौन सी? चंदेरी। और चंदेरी का शासक कौन था? चंदेरी का मेदिनी राय। चंदेरी का मेदिनी राय। चंदेरी के मेदिनी राय प्लस मालवा का महमूद खिलजी के बीच, दोनों के बीच संघर्ष हो जाता है। हालांकि साथ भी दिया था मेदिनी राय ने किसका? महमूद खिलजी का, लेकिन बाद में जैसे ही समय बीतता है इन दोनों के बीच संघर्ष हो जाता है। ये मेदिनी राय आके शरण लेता है राणा सांगा के पास, और सांगा ने साथ शरण दे दी किसको? मेदिनी राय को। अब अगर शरण दे दी तो युद्ध करेगा। पीछे भी अपन ने देखा था कुंभा के समय चाचा मेरा और महपा पंवार जिन्होंने मोकल की हत्या की थी, वो जाके शरण लेते कहा? मालवा में। इस वजह से कुंभा भी अटैक करता है किन पर? मालवा पे। तो जब मेवाड़ शरण दे रहा है तो मालवा भी आक्रमण करेगा किस पर? मेवाड़ पर। इस वजह से इस चंदेरी के मेदिनी राय के कारण मालवा के महमूद खिलजी सेकंड ने आक्रमण किया था किस पर? मेवाड़ पर। यहाँ पर एक सेनापति था हरिदास चारण। हरिदास चारण एक सेनापति था किसका? महाराणा सांगा के, सांगा का। उसने कैद कर लिया था किसको? महमूद खिलजी सेकंड को, और छह महीने तक जेल में रखा था महमूद खिलजी सेकंड को। बाद में इसको छोड़ भी दिया था। राणा सांगा ने हरिदास चारण को बारह गांव भी दिए थे। पीछे अपन ने चर्चा की कि मालवा के महमूद खिलजी फर्स्ट को राणा कुंभा ने छह छह माह के लिए जेल में रखा था। यहाँ पर सांगा महमूद खिलजी सेकंड को वही छह महीने जेल में रख रहा है खुद के दादा की तरह, और बाद में क्या कर रहा है? छोड़ दे रहा है। तो इस युद्ध में मेन का किरदार था जो कौन था? हरिदास चारण सेनापति था किसका? महाराणा सांगा का। तीसरा था इडर का युद्ध। इडर यानी गुजरात, कब? 1520 में। किस किस के? देखो ये भारमल, ये लड़ाई तो कहाँ की थी? इडर गुजरात की, लेकिन आंतरिक मामलों में जाके हस्तक्षेप करता है कौन? महाराणा सांगा। सांगा साथ देता है रायमल का, और जीतता भी कौन है? रायमल। और रायमल की सहायता से कौन राजा बनता है? सॉरी, सांगा की सहायता से कौन राजा बनता है? रायमल। तो ये बातें थी जो मैंने आपको चार्ट से बता दी। अगर इसको पैराग्राफ में लिखोगे तो पहले लिखोगे दिल्ली के साथ संघर्ष, तो कैसे लिखेंगे? जैसे कि भाई सांगा के राज्याभिषेक के समय दिल्ली का शासक कौन था? तो सिकंदर लोदी। लेकिन इनके संघर्ष किसके साथ हुआ? इब्राहिम लोदी के साथ। दो युद्ध हुए, कौन कौन से? खातौली का युद्ध, दूसरा कौन सा? बाड़ी का युद्ध। फिर बात करें मालवा में कौन थे? राज्याभिषेक के समय शासक नासिरुद्दीन, संघर्ष किनके साथ हुआ? महमूद खिलजी सेकंड के बीच इनके साथ युद्ध हुआ कौन सा? गागरोन का युद्ध, इन जिसका कारण क्या था? चंदेरी का मेदिनीरा। इसमें हरिदास चारण सेनापति थे जिन्होंने कैद किया महमूद खिलजी को। राणा सांगा ने इनको बारह गांव भेंट किए। उसके अलावा महमूद बेगड़ा उधर और मुजफ्फर शाह सेकंड के साथ संघर्ष हुआ। इनके साथ हुआ कौन सा? इडर का युद्ध भारमल और रायमल के बीच, जिसमें राणा सांगा ने साथ दिया किसका? रायमल का, और जीता भी कौन? रायमल। तो ये अपन ने चार्ट के हिसाब से चर्चा कर ली, बाकी इसको पैराग्राफ से लिखोगे तो थोड़ा बड़ा हो जाएगा, लेकिन चार्ट से क्या है थोड़ा सा समझ में अच्छा आ जाता है। अब देखते हैं अपन आगे। तो चारों तरफ अपनी सत्ता काबिज कर ली किसने? महाराणा सांगा ने। यहाँ तक कि दिल्ली तक को भी अपने नियंत्रण में ले रहा है महाराणा सांगा। और इसी समय, इसी टाइम पीरियड में 1528 तक शासनकाल है, इसी दौरान आ गया कौन? बाबर। शासक कौन? इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी को हरा चुका कौन? महाराणा सांगा भी। लेकिन उधर से हो गया कौन सा? 1526 में पानीपत का युद्ध। पानीपत के युद्ध के समय दिल्ली, अब पानीपत के युद्ध को जीतकर राजा बन गया, दिल्ली का सुल्तान बन गया कौन? बाबर। और इधर राजस्थान में क्या पूरे भारत में सबसे इंपॉर्टेंट राजा हो गया था कौन सा? महाराणा सांगा। अब अपना नियंत्रण स्थापित करने के लिए बाबर को लड़ना पड़ेगा किसके साथ? महाराणा सांगा के पास, क्योंकि जब तक सांगा था तब तक कोई वजूद नहीं था किसका? बाबर का। और बाबर और महाराणा सांगा के बीच पहला एक युद्ध होगा जिसको बोलते हैं क्या? बयाना का युद्ध। बयाना का युद्ध। बयाना जगह पड़ती है कहाँ? भरतपुर में। कब हुआ ये? 16 फरवरी, 16 फरवरी 1527। किस किस के बीच भाई? बाबर वर्सेज सांगा। देखो सांगा ये बयाना जो जगह थी यहाँ पर आकर आक्रमण कर दिया था किस पर? इस बयाना दुर्ग पर किसने? बाबर ने। बाबर कौन था? देखो बाबर के बारे में डिटेल में चर्चा तो करेंगे अपन कहाँ, जब मिडाइवल मध्यकालीन भारत पढ़ेंगे, जिसमें सल्तनत काल, गुलाम खिलजी, तुगलक, सैयद और लोधी वंश। जैसे ही लोधी वंश का अंतिम शासक कौन? इब्राहिम लोधी, उसको हराकर पानीपत के युद्ध में शासक बन जाएगा कौन? बाबर। बाबर के जो पिता थे उमर शेख मिर्जा, जो तैमूर ए लंग के जो पीढ़ी थी उसकी पांचवी पीढ़ी में थे। तो इनके पिता कौन और माता? तो इनके पिता थे उमर शेख मिर्जा, उमर शेख मिर्जा, और माता थी कौन? कुतलुग, कुतलुग निगार खां।
इतना सा देख लेते हैं इनके पिता कौन, उमर शेख मिर्जा, और माँ कौन, कुतलुग निगार। शासक कहाँ का था? फरगना का शासक था, एक छोटा सा क्षेत्र का। अपने प्रारंभिक जीवन में बहुत ज्यादा संघर्ष किया था किसने? बाबर ने। ये एक सच बात है, जो वास्तव में ही अपने शुरू के टाइम पीरियड में बहुत ज्यादा संघर्ष करता है वो आदमी एक दिन जरूर जाके एक बड़ी मुकाम हासिल करता है। जिस जो वास्तव में संघर्ष नहीं करता है ना, वो उसका कोई जितना ज़्यादा वजूद नहीं होता। अपन कहते हैं कि टीपू सुल्तान महान था, लेकिन टीपू सुल्तान को तो बनी बनाई विरासत मिली थी, उसका बाप था वो था एक अच्छा शासक, तो कौन? हैदर अली। तो देखो बाबर और राणा सांगा के बीच तो बयाना का जो ये दुर्ग था इस पर आकर आक्रमण कर दिया किसने? पीछे से आकर बाबर ने, और बयाना को जीत लिया और यहाँ पर नियुक्त कर दिया किसको? मेहंदी ख्वाजा और सुल्तान मिर्जा को। मेहंदी ख्वाजा और मेहंदी ख्वाजा और सुल्तान मिर्जा को की जिम्मेदारी सौंप दी। जैसे ही पता लगा कि इसको महाराणा सांगा को, महाराणा सांगा ने यहाँ भोजराज के नेतृत्व में सेना भेजी। किसके नेतृत्व में? मीराबाई के जो पति थे कौन? भोजराज। जहर को प्यालो राणा भेजो पीवत मीरा हासी रे, वो बात थी। तो यहाँ नेतृत्व कर रहा है कौन? भोजराज। और भोजराज के नेतृत्व में इन दोनों को बुरी तरीके से हराया जाता है। इतनी बुरी दशा की जाती है कि आगे लड़ने के लिए अकबर को मना कर देते हैं। कौन कौन? मेहंदी ख्वाजा, सुल्तान मिर्जा। क्या पूरी जो मुगल सेना ही थी वो ही मना कर देती है युद्ध लड़ने के लिए। ये कंडीशन आई तो वापस से जीत लिया किसको? बयाना को। किसने? महाराणा सांगा ने। और सैनिकों की बुरी हालत कर दी, सैनिकों ने लड़ने तक मना कर दिया। तब कहीं जाकर बाबर अपने सैनिकों को मनाने के लिए कुछ घोषणा ही करेगा। तो खानवा के युद्ध से पूर्व, बयाना के युद्ध में तो हरा दिया इसको, तो खानवा के युद्ध में, खानवा के युद्ध से पूर्व बाबर ने कुछ घोषणाएं की। बताओ, दिल्ली का सुल्तान बन गया लेकिन उससे एक कौन हार, मेवाड़ रियासत का राणा सांगा नहीं आ रहा। तो ये बात चुभ रही थी किसको? बाबर को। दिल्ली का सुल्तान तो है लेकिन कोई वजूद ही नहीं है, एक मेवाड़ सरदार महाराणा सांगा ही उसके ऊपर हावी हो रहा है। तो बाबर ने खानवा युद्ध से पूर्व कुछ घोषणाएं की, क्या कि भाई जिहाद, जिहाद का मतलब होता है धर्म युद्ध। बोले भाई अपने धर्म के लिए लड़ रहा हूं मैं, अपने मुस्लिम धर्म की स्थापना के लिए, कि मैं जैसे ही भारत को जीतूंगा इसमें स्थापना कर दूंगा किसकी? मुस्लिम धर्म की। उसके अलावा शराबबंदी, बोले मैं शराब पीनी भी छोड़ दूंगा। सैनिक बोले कि भाई चाहे खूब पी लेकिन नहीं लड़ेंगे। लेकिन बाद में कह दिया क्या? जिहाद या धर्म युद्ध। इस वजह से सैनिक बंध गए थे। उसके अलावा तमगा कर, तमगा कर समाप्त कर दिया। देखो ये तमगा कर क्या था, जैसे एक जजिया कर गैर मुस्लिमों से लिया जाने वाला कर कौन सा था, जजिया कर। उसी प्रकार सबसे पहले जजिया कर किसने लगाया था, तो वो कौन थे, मोहम्मद बिन कासिम। ठीक है, तो इधर था कौन सा, तमगा कर। तमगा कर कौन सा, मुस्लिम व्यापारियों से, मुस्लिम व्यापारियों से लिया जाने वाला कर, मुस्लिम व्यापारियों से लिया जाने वाला कर, उसी को क्या कहा जाता था, तमगा कर। तो बयाना का युद्ध कब, 16 फरवरी 1527, किसके के बीच, बाबर वर्सेस सांगा। इधर बाबर की ओर से मेहंदी ख्वाजा और सुल्तान मिर्जा। एक्टिव मोड में नहीं थे सांगा, इसी वजह से आक्रमण कर दिया और इसको जीत लिया। लेकिन बाद में भोजराज के नेतृत्व में राणा सांगा ने सेना भेजी और खानवा के युद्ध से और इस पे वापस जीत लिया। इसको किसने, महाराणा सांगा ने भोजराज के नेतृत्व में। इस युद्ध के जस्ट बाद ही मृत्यु हो जाती है किसकी, भोजराज की। अब इतनी बुरी हालत कर दी कि सैनिक आगे लड़ने के लिए राजी नहीं थे। बाद में जाके होगा खानवा का युद्ध, लेकिन उससे पहले कुछ घोषणा ही करेगा बाबर क्या, कि एक तो जिहाद या धर्म युद्ध, जो बोले अब मैं जो भी युद्ध करूंगा वो मेरे लिए नहीं, किसके लिए, धर्म के लिए, अपने मुस्लिम धर्म के लिए युद्ध करूंगा। उसके अलावा बोले शराबबंदी, कि मैं कभी शराब नहीं पीऊंगा। उसके अलावा क्या, तमगा कर समाप्त कर दिया, मतलब मुस्लिम व्यापारी से जो लिया जाने वाला कर था वो भी क्या कर लिया, खत्म कर दिया। ऐसा क्यों कर रहा है बाबर? तो एक नेक्स्ट युद्ध जो खानवा का युद्ध है उसकी पृष्ठभूमि तैयार, या वो युद्ध लड़ने के लिए किन को तैयार कर रहा है, सैनिकों को, मुस्लिम सैनिकों को। नहीं तो उन मुस्लिम सैनिकों ने बयाना युद्ध के बाद ही मना कर दिया था कि भाई वो जो शासक है मेवाड़ का महाराणा सांगा, वो एक बहुत ही खतरनाक शासक है। अब एक चीज और देख लेते हैं अपन, कौन सी, पाती परवन, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है पाती परवन। जैसे पीछे अपन ने पढ़ा था, था क्या, आस का लेना, बप्पा रावल के समय पढ़ा था अपन ने क्या, आस का लेना। तो जहां कहीं भी जाते थे मेवाड़ के जो शासक थे या गोहिल थे, वो एकलिंग जी की अनुमति लेकर ही जाते थे, उसी को क्या कहा जाता था, आस का लेना। तो पाती परवन क्या था कि खानवा युद्ध में, खानवा युद्ध में मदद हेतु, खानवा युद्ध में मदद हेतु सांगा द्वारा भेजा गया निमंत्रण।
पहला शासक है जो हिंदुस्तान के सभी राजाओं को एक करने की कोशिश कर रहा है, किसके खिलाफ? बाबर के खिलाफ। और एक प्रथा शुरुआत की, कौन सी? पाती परवन। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि पाती परवन जो प्रथा थी वो किसने शुरुआत की थी? तो पाती परवन बहुत इंपॉर्टेंट है, किसने शुरुआत की थी? महाराणा सांगा ने। तो खानवा युद्ध में राणा सांगा का साथ देने वाले शासक कौन थे? साथ देने वाले शासक बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखने हैं सभी को। जैसे एक एक रियासत आती जाएगी वो भी बताता जाऊंगा। बाकी सिरोही से किसने दिया था वो अपन ने पीछे भी पढ़ा दिया, प्लस यहीं यहाँ भी चर्चा होगी। जैसे सबसे पहले बात करें अपन आमेर, काफी रोल रहेगा किनका? पृथ्वीराज कछुआ। आमेर से किसने साथ दिया? तो आमेर से पृथ्वीराज कछुआ। उसके अलावा मारवाड़, देखो मारवाड़ में उस समय राजा तो कौन? राव गांगा। लेकिन युद्ध लड़ने कौन आया था? राव मालदेव। राव मालदेव जिसे हिंदुस्तान का हसमत वाला राजा भी कहा जाता है। उसके अलावा बीकानेर से, बीकानेर में भी उस समय राजा तो कौन था? राव जैतसी। एक रच, रचना भी पढ़ेंगे अपन, कौन सी? राव जैतसी रो छंद। किसकी रचना है? बीठू सूजा की। यहाँ कोई काम नहीं है, बता रहा हूँ क्योंकि चीजें बार बार रिमाइंडर करवाने से याद होती है। तो मारवाड़ में उस समय शासक कौन? राव गांगा, जिनके पुत्र कौन? कल्याणमल। क्वेश्चन आएगा कि भाई मारवाड़ की ओर से खानवा युद्ध में भाग किसने लिया? तो भाग तो किसने लिया था? राव मालदेव, जिनको हिंदुस्तान का हसमत वाला भी राजा भी कहा जाता है। पंद्रह सौ चौवालीस में एक युद्ध होगा, कौन सा? गिरी सुमेलिया जैतारण का युद्ध, जिस युद्ध में शेरशाह सूरी कहेगा कि एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता। उसमें दो इंपॉर्टेंट सेनापति मालदेव के कौन? जैता और कूपा। इधर बीकानेर का कौन? राव जैतसी। एक रचना कौन सी? राव जैतसी रो छंद, जो किसकी रचना है? बीठू सूजा की। अगर बात करें युद्ध में लड़ने कौन गया तो बीकानेर का कल्याणमल। शासक कौन? राव जैतसी। और लड़ने कौन गया? कल्याणमल। उसके अलावा बात करें तो अपन मेड़ता, मेड़ता से कौन गया? वीरमदेव। उसके अलावा बाजोली, बाजोली से कौन गए भाई? रतन सिंह। अपन पढ़ते हैं ना मीराबाई कुड़की गांव पाली, रियल गांव तो कौन सा है? बाजोली गांव है, कुड़की गांव नहीं है, ठीक है। यहाँ बाजोली के जागीरदार थे कौन? रतन सिंह, जो कौन थे? मीरा के पिता।
तो एक बात आज सही कर लेना, मीराबाई कहाँ की? कुड़की गांव पाली नहीं, कौन सा गांव है? बाजोली गांव है, ठीक है। तो मेड़ता का वीरमदेव, बाजोली का कौन? रतन सिंह। उसके अलावा सलुम्बर, सलुम्बर से कौन भाई? सलुम्बर से रतन सिंह चूड़ावत, रतन सिंह चुंडावत। चुंडावतों के बारे में चर्चा कर ली अपन ने पीछे ही, ठीक है। किसके? राव कुंवर चुंडा के समय उनको कुछ विशेष अधिकार दे दिए कि भाई जब राजा नहीं होगा तो राजधानी की सुरक्षा भी कौन करेंगे? ये लोग ही करेंगे। उसके अलावा देखें तो अपन सादड़ी, सादड़ी से किसने भाग लिया? झाला अज्जा ने। उसके अलावा सिरोही से बात करें तो अखैराज, या इन्हीं को बोलते हैं क्या? उड़ना अखैराज, उड़ना अखैराज। सिरोही के चौहान खोल के देखना, वहां मैंने आपको एक शासक पढ़ाया था, कौन सा? अखैराज, या इन्हीं को बोलते हैं उड़ना अखैराज। वहां एक लाइन लिखवाई थी कि खानवा युद्ध में राणा सांगा का सिरोही की ओर से साथ किसने दिया था, तो वो कौन थे? उड़ना अखैराज। उसके अलावा बात करें चंदेरी, चंदेरी का कौन? वो पीछे युद्ध कौन सा? गागरोन का युद्ध, वहां चर्चा की थी, कौन? मेदिनी राय। चंदेरी के मेदिनी राय ने वहां की। उसके अलावा इडर, इडर से किसने सहायता की? रायमल ने, सॉरी भारमल। इडर से किसने सहायता की भाई? भारमल ने। उसके अलावा बात करें तो मेवात या अलवर वाले क्षेत्र से हसन खां मेवाती, और हसन खां मेवाती की पैनोरमा भी कहाँ है भाई? अलवर में। अब मेवात से किसने साथ दिया? हसन खां मेवाती। उसके अलावा महमूद लोदी, ये कौन था? इब्राहिम लोदी का भाई, इब्राहिम लोदी का भाई। ये सभी तो याद ही रखने हैं, बाकी दो लोगों ने धोखा भी किया था खानवा युद्ध में राणा सांगा के, उनके नाम तो जरूर याद रखने हैं। कौन कौन से? एक तो नागौर का खानजादा, तो धोखा देने वाले कौन थे? एक तो नागौर का खानजादा और एक रायसेन मध्य प्रदेश, कौन? सिलेरी तंवर।
सिलेरी तंवर। तो ये कुछ एक राजा थे जिन्होंने खानवा युद्ध में राणा सांगा का साथ दिया। तो आज अपन ने चर्चा की राणा सांगा के बारे में, कहा सबसे पहले तो देखा था कि उनको शरण दी थी, कहाँ सबसे पहले शरण ली, कहाँ रूपनारायण मंदिर में, जहाँ बीदा राठौड़ क्या हुए थे उनके लिए शहीद हो गए थे। उसके अलावा बात करें तो करमचंद पंवार ने उनको क्या दी थी, शरण दी थी। राजा बनने के बाद उनको रावत की उपाधि और चार जागीर भी दी। उसके अलावा फिर देखे थे कहाँ, दिल्ली, मालवा और गुजरात में। तो उस समय शासक कौन, दिल्ली का सिकंदर लोधी, उधर बात करें तो अपन नासिरुद्दीन, और उधर कौन थे गुजरात में महमूद बेगड़ा। उनके साथ संघर्ष हुआ, एक के साथ युद्ध कौन सा हुआ तो खातौली या बूंदी, खातौली कोटा का युद्ध। उसके अलावा बात करें तो बाड़ी धौलपुर का युद्ध, उनके साथ गागरोन का युद्ध, और लास्ट में बात की थी अपन ने कौन सा, उनके साथ ईडर का युद्ध 1520 में भारमल और रायमल के बीच। फिर बात की अपन ने कौन सा, बयाना का युद्ध 16 फरवरी 1527 राणा सांगा। उसके अलावा किस किस के बीच, बाबर के बीच। जीतेगा कौन बाद में आके, राणा सांगा। किसके नेतृत्व में सेना भेजी थी, तो भोजराज के नेतृत्व में सेना भेजी थी। खानवा के युद्ध से पूर्व बाबर ने कुछ एक घोषणाएं की, जिहाद धर्म युद्ध की, उसके अलावा शराबबंदी की, और क्या एक तमगा अगर मुस्लिम व्यापारियों से लिया जाने वाला कर। फिर अपन ने चर्चा की कि पाती पर्वत तो खानवा युद्ध में मदद हेतु राणा सांगा द्वारा भेजा गया निमंत्रण, जिसमें विभिन्न राजाओं ने साथ दिया, जैसे आमेर से किसी पृथ्वीराज कछवा ने। उसके अलावा मारवाड़ से, मारवाड़ का राजा तो कौन था उस समय, राव गांगा, लेकिन लड़ने के लिए कौन आया, उनका पुत्र कौन, उनकी बात करें तो मालदेव, जिनको पितरंता भी कहा जाता है। उसके अलावा बात करें अपन बीकानेर का शासक कौन था, राव जैतसी, जिनका पुत्र कौन था, राव कल्याणमल। उसके अलावा बाजोली के कौन थे, रतन सिंह। सलूम्बर के कौन थे, रतन सिंह चूड़ावत। सादड़ी का झाला अज्जा। उसके अलावा सिरोही का अखेराज, जिनको क्या कहा जाता है, उड़ना अखेराज। चंदेरी का मेदिनी राय और ईडर का कौन था, भारमल। उसके अलावा दो थे कौन, मेवात का हसन खां मेवाती और महमूद लोधी, इब्राहिम लोधी का भाई। इनसे भी इंपॉर्टेंट है दो जो उन्होंने धोखा किया था, नागौर का खानजादा और रायसेन एमपी का कौन थे, सिलहरी तंवर। तो ये थी आज की क्लास। नेक्स्ट क्लास में अपन कंटिन्यू रखेंगे किनको, महाराणा सांगा को, और नेक्स्ट क्लास में अपन पूरी तरीके से खत्म कर लेंगे महाराणा सांगा को। धन्यवाद आप सभी का।